सभी दर्शकों को नमस्कार। Hindustan News Today में आपका स्वागत है। बड़ी खबर अलवर जिले के बहरोड के खोरी गांव में धुलंडी के त्योहार पर बदमाशों ने मुन्ना खोरी की गोली मारकर हत्या कर दी। हत्या के बाद बदमाश मौके से फरार हो गए। वहीं मुन्ना यादव को बहरोड के निजी अस्पताल में परिजनों के द्वारा भर्ती कराया कराया गया, जहां पर डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। गोलीकांड की घटना के बाद गांव में हड़कंप मच गया। फायरिंग की घटना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची, पूरे मामले की जांच में जुट गई। मृतक मुन्ना खोरी के द्वारा अपने गांव में ही आज शाम से होली मिलन समारोह का कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा था, जिसमें सांस्कृतिक कार्यक्रम के लिए बाहर से कलाकार बुलाए गए थे, जो कार्यक्रम कर रहे थे। उसी दौरान हथियारों से लैस होकर आए बदमाशों ने मुन्ना खोर मुन्ना यादव को तीन गोलियां मारी, जिससे उन उसकी मौत हो गई। मामले की सूचना लगते ही पुलिस मौके पर पहुंची, क्षेत्र में नाकेबंदी कराई, लेकिन तब तक बदमाशों मौके से फरार हो चुके थे। हत्या क्यों की गई थी अभी तक पता नहीं चल पाया है, लेकिन सामने आया है कि आपसी गैंगवार के चलते दूसरी गैंग के बदमाशों के द्वारा मुन्ना यादव को रंजिश के चलते हत्या कर दी। कारण क्या क्या रहा यह तो पुलिस जांच के बाद ही पता पाएगी, लेकिन फिलहाल गांव में भारी पुलिस बल तैनात है। वहीं पुलिस भी बहरोड के एक निजी अस्पताल में पहुंच गई है, जहां पर उसका शव रखवा रखा हुआ है। आपको बता दें कि मुन्ना खोरी भी बदमाश गैंग से जुड़ा हुआ था, जिसके पास हरियाणा दिल्ली के बदमाश आते थे और रंजिश के कारण बदमाशों ने बदला लेने के लिए उसकी हत्या कर दी। मृतक मुन्ना का कल सुबह मेडिकल टीम के देखरेख में पोस्टमार्टम कराया जाएगा। साथ ही परिजनों के द्वारा आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कराया जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, बदमाशों के हौसले इतने बुलंद है कि वो घर में घुसकर भी वारदात को अंजाम देकर फरार हो जाते हैं।